राधे राधे मेरी यूट्यूब फैमिली। तो चलिए आज मैं आपको दर्शन करा रही हूँ श्री वृंदावन धाम जी में, जहाँ पर बरसाना है और बरसाना में जो सांकरी खोर है, जहाँ पर है हमारा ब्रह्म पर्वत। तो बोला जाता है बचपन में जब कान्हा जी अपनी लीलाएँ करते थे तो इनकी लीलाएँ देखने के लिए स्वयं जो ब्रह्मा जी है वो यहाँ पर आकर मतलब उन्होंने अपने बसेरा डाल लिया था, जो कि एक ब्रह्म पर्वत के रूप में जो है स्थापित हुआ एक तरीके से। तो इस टाइम हम यहाँ पर परिक्रमा कर रहे हैं। तो सुबह के टाइम में हमें टाइम मिल गया था। आ, मतलब जैसे हमने बरसाना के दर्शन किए जाके तभी काफ़ी टाइम था वृंदावन धाम जी में जाने के लिए। तो हमने सोचा चलिए परिक्रमा कर ली जाए। वृंदावन धाम जी की परिक्रमा हमने कर ली है, गोवर्धन जी की कर ली है। आज मौका मिला है बरसाना की करने के लिए, तो हम बरसाना में आ चुके हैं। और हमने यहाँ पर ये शॉर्ट परिक्रमा ली थी जो कि चार साढ़े चार किलोमीटर की है। इस टाइम हम साकरी खोर में हैं, जहाँ पर है ये ब्रह्म पर्वत। और यहाँ पर देखिए बोर्ड भी लगा हुआ है ना, साकरी खोर। अच्छा, मैं आपको ये बताना चाह रही हूँ, जो ब्रह्म पर्वत है यहाँ पर आपको ऐसे ऐसे पेड़ देखने के मिल जाएंगे जिसमें आपको मतलब बहुत सारी क्या बोलूँ मतलब आकृति देखने के लिए मिलेंगे। बोलते हैं ये सारे ना ऋषि मुनि हैं। आते वक्त हमें यहाँ पर दर्शन हुए एक रसिक जी यानी महाराज बाबा जी के, जिन्होंने हमें लड्डू गोपाल जी की लीलाओं के बारे में बताया।
यहाँ समझो कुछ आने का और दही दही मक्खन।
और अपने आप ही आप सुन लीजिए कि क्या क्या उनकी लीलाएं थी।
यहाँ कुछ समझना चाहें तो बताएं आपको।
हाँ महाराज जी समझाओ।
इस स्थान को बोलते हैं सकरी गली।
हाँ जी।
जी की बैठक है जो जंगी नगरी में। तो यह ठाकुर जी गौ चराते बंसी बजाते हैं। तो बंसी की आवाज़ उनके राधे गोपियों से बोली कि चलो सखे या जात हैं वहाँ मिले ब्रजराज, गौरस बेचन हम चले एक पंथ दो काज।
हाँ जी।
जिस मार्ग से चलो यहाँ श्याम सुंदर हरि से मिलान हो जाएगा, गौरस ही बेचेंगे।
हाँ जी।
पहले ब्रज गोपियाँ गौरस माखन दूध दही लेकर कंस नगरी को जाती थी कंस के लिए।
हाँ
तो ठाकुर जी ने ग्वाल वालों को साथ में लाकर मार्ग रोका है गोपियों का, और गोपियों से कहा है कि ठाड़ी रोहरी ग्वालिनी दैजा मेरो दान, और यही दान के कारण छोड़ दिया बैकुंठ सा धाम। मैं आपके माखन दूध दही बाप के पीछे बैकुंठ धाम छोड़ दिया, मुझे इस मार्ग का दान चाहिए, टैक्स चाहिए।
हम्म,
तो गोपियां ठाकुर जी को दान नहीं देती हैं, ठाकुर जी से कहती हैं कि दान दान कर राखे मोहन, ना दें ददकी किनकी, और छाछ हमारी जो पीवे सो टहल करे सब दिन की।
जी।
तो घर में सब दिन काम करता है, गौ चराता है, उसके लिए छाछ मिलती है।
जी। हाँ जी।
आप तो मूल तत्व माखन का दान मांग रहे हो, ऐसे कह रहे हो आपके बाप का मार्ग है।
हाँ, अच्छा अच्छा।
ठाकुर जी से कहती हैं गोपियाँ ये मार्ग तेरे बाप का नहीं है, इसका टैक्स दें।
हम्म हम्म।
तो ठाकुर जी ग्वाल वालों को इशारा मार देते हैं, गोपियों की माखन दूध दही मटकी भोग लगा के इसी स्थान पर तोड़ देते हैं।
हाँ जी।
तो त्रिलोकीनाथ तीन लोक में पूजे हैं, यहाँ गोपियों से दान भी लिया है और मार भी खाई है ठाकुर जी ने। तो यहाँ प्रेम की लीला है, ठाकुर जी की बाल स्वरूप लीला।
हाँ।
गोपियों की मटकी तोड़ते हैं, माखन खाते हैं, गोपियां नाराज होती हैं। एक दिन एकजुट होकर गोपियां आती हैं, कुछ मटकी लेकर आती हैं, कुछ छुपे रुस्तम आती हैं। जैसे यहाँ ग्वाल बाल मार्ग रोकते हैं, सब गोपियां मिलकर के सबको गुलचाओं की माला लगा के चोटी बांध देती हैं इधर।
तो ठाकुर जी को पकड़ा है तो वहाँ से भगे वो ठाकुर जी की बैठक है, वहाँ से भगे तो वहाँ जंप लगाइए, ठाकुर जी का हाथ टिक गए बाएँ हाथ में बंसी पकड़े हुए वो मुट्ठी बंद है, दाहिना हाथ खुला हुआ छापा हुआ, दिखा देंगे आपको।
अच्छा। हाँ। अच्छा।
तो उधर हाथ टेकने से ठाकुर जी को भी पकड़ लिया है, उनमें गुलचाओं की माल लगा के चोटी बाँध ली है। तो ग्वाल वाल कहते हैं, दादा, हमने ब्रज गोपिन को माखन खाया उनने हमारी चोटी बाँध दी है।
हम्म। हम्म।
तो ठाकुर जी कह रहे हैं, सारे तुम्हारी गाचलन यहाँ मेरी बंधी पड़ी है।
<laughs> सही है।
ये लीला देखने के लिए यहाँ ब्रह्मा जी ने स्थान मांगा है तो ब्रह्मा जी स्वयं पर्वत रूप में विराजमान है ठाकुर जी की बाल स्वरूप लीला देखने के लिए।
हाँ जी।
जो ब्रह्मा जी के चार मुख होते हैं, इन पर्वतों की चोटी पर चार गढ़ हैं ठाकुर जी के। इस पर्वत की चोटी बिलासगढ़, आगे महेश पर्वत मानगढ़ गए से ऊपर।
सालों मेरी पूरी चोटी बनी पड़ी।
हाँ जी।
इधर पड़ेगा दानगढ़, और श्री जी विराजमान है, उसको बोलते हैं भानगढ़। तो बिलासगढ़ का ये रहस्य है, जहाँ ठाकुर जी ने गोपियों से दान लिया है तो गोपियों ने एक दिन मिलकर के ठाकुर जी को गोपी बनाया है। उनको लहंगा, चुनरी, अंगिया, साड़ी, चूड़ी सब कुछ पहनाया है ठाकुर जी को।
हाँ जी।
और तब गोपियाँ कह रही हैं कि पहन मटकी माखन की वारी, हमारो दान द गुजराती बरसाने वारी। तो ठाकुर जी को गुजरी बनाया।
हाँ
तो ठाकुर जी कह रहे हैं हम तो ग्वारी आए हैं, गाय चराने आए हैं, हमारे पास दान देने को।
हम्म।
तो गोपियों ने फिर यहाँ पे बाँध लिए, यहाँ बाँध लिए हैं पेड़ों से। ये आपको वृक्ष दिख रहे हैं ना, ये मेहंदी साहब हैं।
हाँ जी।
ये ठाकुर जी द्वारका गए तो गोपियाँ विलाप करने लगी तो ठाकुर जी वो उद्धव जी गोपियों को समझाने आए, ज्ञान देने आए तो गोपियाँ नाराज़ हो गई।
देख लिया मैंने।
ये उद्धव जी हैं।
हाँ यहाँ से दिख रही है।
हाँ ये यहाँ।
तो इन बाबा जी ने जो कान्हा जी की बचपन की लीला है, इतना सुंदर बखान किया था कि मुझे अच्छा नहीं लगा कि मैं उनकी लीलाओं के बारे में आपके साथ मतलब अपने शब्दों में जो भी उनकी लीलाएँ थे वो शेयर करूँ मतलब मुझसे हो ही नहीं पाती। तो जो महाराज जी थे, इन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से कान्हा जी के बचपन की लीला का थोड़ा सा जो एक चरित्र हमारे साथ शेयर किया, ऐसा लग रहा था मानो सब कुछ हमारी आँखों के आगे चल रहा है। तो यहाँ पे हम दर्शन करने के बाद अब चल चुके हैं और यहाँ पर ना बहुत ही कम जगह है जहाँ से हमने शॉर्टकट लिया था। मतलब ये शॉर्ट परिक्रमा होती है बरसाना की तो यहाँ पर एक एक करके ही चलना होता है, साथ में बराबर बराबर में नहीं चल सकते हैं। और जैसे बाबा जी ने बताया था कि जो साकरी खोर है जहाँ पर है ये ब्रह्म पर्वत तो इसको ना तीन हिस्सों में बांटा गया था। एक हिस्सा था भानगढ़, दूसरा हिस्सा था मानगढ़ और एक तीसरा हिस्सा था दानगढ़। तो मतलब जो भानगढ़ है वहाँ पर लाडली जी का मंदिर है और एक है दानगढ़ जहाँ पे जो है गोपियों ने कान्हा जी से दान मांगा था, जो कि दान के रूप में उन्होंने क्या किया था, राधा रानी को टेढ़ पहर झूला झुलाया था। और एक है मानगढ़, जहाँ पे राधा रानी ने कुछ अपनी जीत की थी कान्हा जी से कुछ चीज़ करने के लिए मतलब मांगने के लिए तो कान्हा जी नहीं दे पाए थे तो वो मान करके यानी कि रूठ के बैठ गई थी। तो इसको तीन हिस्सों में डिवाइड किया गया है तो तीनों ही हिस्से इस जो है परिक्रमा में आ जाते हैं। तो यहाँ पर मैं बीच में छोटा सा आपको दृश्य भी दिखा रही हूँ। तो ये है एक कुंड जो कि अब मुझे सही तरीके से याद नहीं, शायद ये आता है मानगढ़ में। हाँ ये मानगढ़ में ही आता है शायद। तो इसमें बहुत ही ज़्यादा हरा पानी था, देखने में ऐसा लग रहा था जैसे कि ये मेहंदी कुंड हो। मुझे कुछ कमेंट्स भी आए थे कि दीदी ये तो मेहंदी कुंड है, लेकिन ये मेहंदी कुंड नहीं है, एकदम हरे कलर का इसमें पानी है। तो ये एक छोटा सा कुंड था। उसके बाद हम यहाँ पर आए थे, ये दानगढ़ है शायद, मैंने थोड़ी कंफ्यूज हो चुकी हूँ, ये दान, दानगढ़ ही है। तो यहाँ पर एक मंदिर था जिसके हमने दर्शन किए और यहाँ पर एक जो है साध्वी जी बैठी हुई थी जो कि जो है राधा नाम में एकदम ऐसे लीन हो रही हैं मतलब उन्हें हमारी बिल्कुल भी परवाह नहीं थी। हम उनसे कुछ पूछ रहे थे, कुछ बोल रहे थे, लेकिन उन्होंने हमें कुछ भी नहीं बताया। और वहाँ से आने के बाद अब हम आ चुके हैं यहाँ मानगढ़ में, जहाँ पे श्री राधा रानी मान करके बैठी हुई है और इतने ऊपर जाके बैठ गई है कि हम चलते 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 मतलब पैर दुखने लगे हैं, बहुत बुरा हाल है। बोला जाता है ना, लाडली जी का मंदिर बहुत ऊंचाई पे है, वहाँ पे ढाई सौ, तीन सौ पैड़ियाँ है। मैं बोल रही हूँ उसमें छः सौ से सात सौ पैड़ियाँ है, जो कि चलते चलते पैर कप कपाने लगे थे। तो यहाँ पर देखिए पायल और बच्चे मतलब सभी जा चुके हैं और मुझसे तो बिल्कुल भी चला ही नहीं जा रहा है। मतलब बहुत ही पैर ना मतलब कप कप ही बन रही है बहुत बुरी तरीके से। तो चलिए अब हम ऊपर मंदिर में आ चुके हैं और यहाँ पर हमें बाबा जी ने कुछ दृश्य दिखाया। तो यहाँ पर काफ़ी ऊंचाई पे क्रेन वगैरह खड़ी हुई थी। हमने पूछा कि ये क्या हो रहा है तो बोले यहाँ पर एक मंदिर का निर्माण हो रहा है। उसके बाद हम अंदर आ चुके हैं, हमने यहाँ पर किए हैं दर्शन और यहाँ पर दर्शन करने के बाद थोड़ी सी क्लिप मैंने शूट की थी, कुछ मेरे बेटे ने शूट कर ली थी और उसके बाद पता हमने यहाँ पर कम से कम एक से डेढ़ घंटे का टाइम बिताया था। मन तो करता नहीं है यहाँ पे जाके किसी भी वीडियो को शूट करने के लिए, लेकिन अपनी मेमोरी के लिए और थोड़ा सा आपके साथ शेयर करने के लिए मैं ये थोड़ी छोटी छोटी सी क्लिप जो है शूट कर लेती हूँ। आप में से भी बहुत सारे ऐसे हैं ना जो कि श्री वृंदावन धाम जी के दर्शन करना चाहते हैं। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा नाम जप करने के लिए बैठ गए थे और मैं थोड़ी सी क्लिप यहाँ पे शूट कर रही थी। तो यहाँ पे हरे कृष्णा हरे राम का जो है जप किया गया था। तो जैसे मैं यहाँ पर भी एक वीडियो शूट कर रही थी, बाबा जी बोले कि तुम रुको और बेटा तुम भी आ जाओ। तो इन्होंने फिर मुझे आवाज़ लगा के बुला लिया था और ये बता रहे थे कुछ इस तरीके से हम नाम को जप करते हैं। तो बाबा जी ने मुझे हाथों से बुलाया कि बेटा वीडियो बंद करो और यहाँ पे आके नाम जप करो। तो तो करीब आधा पौना घंटा तक हमने नाम जप किया और नाम जप करने के बाद हम आ चुके हैं अब बाहर अपनी वापस से परिक्रमा में। तो अब परिक्रमा हमारी ज़्यादा देर की नहीं रह रही है, करीब आधा पौना घंटा की रह रही होगी जो कि पूरी हो जाएगी।
तो यहाँ पर आने के बाद मतलब कुछ अलग सा दृश्य मुझे दिखाई दे रहा था, जो कि मैंने अपने मोबाइल में यानी वीडियो के द्वारा कैप्चर कर लिया था। तो परिक्रमा यहाँ पर पूरी हो चुकी है। मतलब जो मंदिर है बरसाना का, श्री राधा लाडली जी का जो महल है, वहाँ से हमने नीचे से ही पैड़ियों पे से परिक्रमा शुरू की थी और ये परिक्रमा श्री लाडली जी के मंदिर में ऊपर को होके आती है। तो हम बस पैड़ियों के द्वारा नीचे उतर चुके हैं। अब हम आ चुके हैं श्री वृंदावन धाम जी में और हो रहा है शाम का टाइम, करीब पाँच बजे का टाइम हो रहा है। तो आप साथ में देख ही रहे हैं, इस बार पायल आपको नज़र आ रही है जो कि मेरी भांजी है। तो ये फ़र्स्ट टाइम श्री वृंदावन धाम जी में गई है। तो हम कोशिश कर रहे थे कि इसको मतलब ज़्यादा से ज़्यादा दर्शन करा दे, पता नहीं आगे को आना होगा कि नहीं आने मतलब होगा। फिर मैंने इसके साथ थोड़ी सी क्लिप वगैरह इस वजह से शूट की थी, थोड़ी सी इमेज वगैरह इस वजह से शूट किए थे। ये बोल रही थी कि मतलब मासी मेरी वीडियोज़ वगैरह बनाना ताकि आने वाले टाइम में मैं इनको देखती रहूँ और मतलब मुझे श्री वृंदावन धाम जी की याद आती रहे। तो वैसे तो मैंने प्रेम मंदिर जो वृंदावन धाम जी में प्रेम मंदिर है, इसकी एक सेपरेट वीडियो आपके साथ शेयर की है। लेकिन बस मैं यहाँ पर थोड़ी सी क्लिप शूट कर रही थी पायल के वजह से। तो इसके साथ मैंने थोड़ी सी इमेज वगैरह कैप्चर की है और साथ साथ में थोड़ी सी झलक आपको भी दिखाई रही हूँ। इस वीडियो को वही पसंद करेगा, वही ज़्यादा दिल से फील करेगा या दिल से देखना चाहेगा जो श्री वृंदावन धाम जी में जाना चाहता है, जो श्री राधा रानी जी से जुड़ा हुआ है, ये जो एकदम आध्यात्मिक है, ठीक है ना? मतलब हो सकता है हर किसी को ये पसंद ना आए और मैं कोई भी क्लिप आपको बार बार नहीं दिखा रही हूँ। जो आ, मतलब मैंने लास्ट टाइम में आपके साथ शेयर कर दिया है उसको मैं दोबारा से नहीं दिखा रही हूँ। बस थोड़े थोड़े से मोमेंट आपको दिखा रही हूँ ताकि आपको भी श्री वृंदावन धाम जी के दर्शन हो सके। तो अभी तो यहाँ पर दिन हो रहा था और बोला नहीं जाता है मतलब यही रियलिटी है जो प्रेम मंदिर है इसमें अच्छी खासी लागत दी गई है, लेकिन इसकी जो लागत दी गई है वो रात के अंधेरे में ही नज़र आती है, क्योंकि यहाँ पर जितनी झांकियाँ है, जितनी लाइट्स वगैरह है, जो हमारा ये मंदिर वगैरह है, इनमें लाइट्स वगैरह का यूज़ किया गया है, जो कि अंधेरा होते होते बहुत ही अच्छे से चमकना शुरू हो जाता है। अभी तो हमें सारा ही मंदिर एक जैसा सा दिखाई दे रहा है, मान लो दिन में जैसे कोई अच्छी चीज़, सुंदर चीज़ देख रहे हो, लेकिन जब रात हो जाती है तो ये बहुत ही ज़्यादा सुंदर लगता है और इसका देखने का टाइम भी मतलब जब ही है। रात होते होते इसमें बहुत ज़्यादा भीड़ भीड़ बढ़ जाती है। मतलब यहाँ पर देखने वाले कम आते हैं, एक तरीके से अपनी वीडियोस वगैरह बनाने वाले कुछ ज़्यादा ही आते हैं। वैसे मैं हमेशा वीडियो नहीं बनाती हूँ, आप बोलोगे कि तुम भी वीडियो बना रही हो। नहीं, मैं हमेशा वीडियो नहीं बनाती हूँ, हम तो यहाँ पर जाते ही रहते हैं हर दूसरे तीसरे महीने। तो ये तो मैं थोड़ी सी जो झलक है केवल आपके साथ शेयर कर रही हूँ। कई अच्छी जगह के पावन जगह के दर्शन जितनी बार कर लिए जाए उतना ही थोड़ा होता है। तो मेरी तो हिम्मत बिल्कुल भी नहीं थी मतलब मंदिर में अंदर जाने की।
जैसे प्रेम मंदिर है, उसमें एकदम भी सेंटर में बनाया हुआ है, जो खास मंदिर है मतलब अंदर से उसमें वैसे कुछ नहीं है, श्री राधे कृष्ण जी की तस्वीर वगैरह है मतलब उनकी प्रतिमा वगैरह है। तो मैं तो बिल्कुल बाहर ही बैठ गई थी क्योंकि पैरों ने ना बिल्कुल ही जवाब दे दिया था। तो पायल को दर्शन कराने ज़रूरी थे तो यहाँ पर ये मोबाइल को लेके आ गए थे आ, मतलब पायल याशिका और अर्नव तो उन्होंने ही पायल को दर्शन कराए हैं। मैं मम्मी और जो बच्चों के पापा हैं हम मतलब बाहर ही बैठे हुए हैं तो हम मंदिर में ही लेकिन मतलब अंदर मंदिर में नहीं है जो सेंटर में मंदिर है जो आपको हमेशा इमेज में दिखाई देता रहता है। तो यहाँ पर भी काफ़ी अच्छा खासा पैसा लगाया गया है और यहाँ के साधु संत जो भी कुछ है मतलब इनकी जो है तस्वीरें वगैरह कुछ इस तरीके से फिल्माई गई है मतलब इनको देखते देखते खोने का मन करता है। मन क्या करता है मतलब एक तरीके से ना इंसान खो ही जाता है। तो मंदिर में घूमते घूमते हमें काफ़ी टाइम हो चुका था, करीब दो घंटे का टाइम, और धीरे धीरे ना यहाँ पर अंधेरा होना शुरू हो चुका था और जो मंदिर की असली रौनक है वो यहाँ पर दिखाई देने लगी थी। तो चलिए श्री मंदिर जी के दर्शन करने के बाद हम आ चुके थे यहाँ पर। तो हमें यहाँ पर मिला एक आइसक्रीम, क्या बोलते हैं उसको, प्रैंक करने वाला, जो आइसक्रीम प्रैंक नहीं करते हैं, मतलब आइसक्रीम पकड़ाते हैं लेकिन पकड़ा ही नहीं जाता है। तो ये बोल रहे थे कि आप पकड़ लो, मैंने बोला मैं नहीं पकड़ती हूँ। अर्णव इतना तेज़ है, वो बहुत ही आसानी से इस आइसक्रीम को पकड़ लेगा और वो इनकी वीडियोस वगैरह भी देखता रहता है, तो उसको पता है असली ट्रिक का। हालाँकि इसने ना काफ़ी टाइम लगा दिया था। वैसे इसने ना मतलब अर्णव के साथ चीटिंग भी की थी। तो हमने यहाँ पर दो आइसक्रीम ली, मैंने सोचा चलिए इसकी क्लिप शूट कर लेती हूँ। मतलब बहुत ही फनी मोमेंट यहाँ पे नज़र आ रहा था। बार बार ही आइसक्रीम को पकड़ाता है और किसी ना किसी तरीके से मतलब आइसक्रीम को हाथ में से ही छीन लेता है। तो यहाँ पर थोड़ी सी मौज मस्ती सी चल ही रही थी और जो अर्नव है वो बहुत ही ज़्यादा एक टारगेट बना के खड़ा हो चुका था। इसने एक दो बार आइसक्रीम पकड़ भी ली थी, लेकिन इसने चीटिंग करके वापस से वो आइसक्रीम ले ली। तो चलिए आखिरकार क्या करता है ना, अर्नव आइसक्रीम ले ही लेता है। और मुझे तो देख देख के शौक से ही लग रहा था, अगर मैं ये काम करने लग जाती आइसक्रीम पकड़ने में, बिल्कुल भी पकड़ने वाली नहीं थी, क्योंकि मुझे लोगों का जो तेज दिमाग होता है वो बहुत कम, मतलब मैं नहीं कैच करती हूँ इतना ज़्यादा। मैं तो इनको देख देख के इतनी ज़्यादा हँसी जा रही थी, मतलब मुझे बहुत ही ज़्यादा एक ऐसा लग रहा था मतलब क्या खेल है, मतलब वैसे अच्छा ही करते हैं, अपनी आइसक्रीम भी ये बेच रहे हैं और लोगों को ये थोड़ा सा ना इंजॉय भी कर ही रहे हैं। तो ये क्या कर रहा था कि आइसक्रीम तो जीत चुका है और आइसक्रीम पकड़, लेकिन मैं एक बार मुँह में इसको टेस्ट करके देख, लेकिन इसको पता था कि ये आइसक्रीम नहीं देने वाला है, ये टिश्यू पेपर मुँह में डाल देगा।
तो जो अर्णव है ना, वो काफ़ी तेज़ है। फिर यहाँ पर दूसरी आइसक्रीम की बारी आई तो यहाँ पर मैंने पायल को बोला था कि पायल तू ले ले तो पायल ने मना कर दिया थोड़ी कि नहीं, मौसी मुझसे नहीं होगा ये। और बच्चे बोले, मम्मी आप ही कर लो। मैंने बोला, नहीं, ये बच्चों का काम है तो बच्चे ही करेंगे। तो यासिका मेरी इतनी ज़्यादा सीधी लड़की है मतलब ये उसके दिमाग को, उसकी नज़रों को बिल्कुल भी कैप्चर नहीं कर पा रही थी। मतलब इसका फोकस था आइसक्रीम की तरफ़, लेकिन ये आइसक्रीम वाले इतना तेज़ होते हैं मतलब आइसक्रीम को कुछ इस तरीके से घुमाते हैं, हाथ में जाने के बाद भी आइसक्रीम नहीं आती है। कभी खाली आइसक्रीम आ जाती है, कभी आइसक्रीम आती नहीं है, कभी कुछ कभी कुछ तो मतलब ऐसा ही मतलब चलता रहता है। और देखिए ये किस किस तरीके से कर रहा है, उसको देख देख के तो मुझे बहुत ही ज़्यादा हँसी आती जा रही है। ये देखिए तो आखिरकार मतलब यासिका ने आइसक्रीम जीत ही ली थी हल्का सा, इसने डांस मूवमेंट करके कहा और बोलने लगा, यासिका अपने मतलब थोड़ा सा मेरे हाथों से ही चख ले और उसने मुँह खोल लिया। जैसे ही उसने मुँह खोला, उसने आइसक्रीम देने के बजाय उसके मुँह में टिश्यू पेपर <laughs> थमा दिया, जो कि सबसे ज़्यादा फनी मोमेंट था ये। तो चलिए थोड़ा सा एंजॉय करने के बाद हम अपने होटल में आ चुके हैं, जहाँ पे हमने रूम लिया है। और आपको मैं बताऊँ, इस बार हमें बहुत ही अच्छा रूम मिला है। खाने का भी बंदोबस्त था, जो भी कुछ था बहुत ही अच्छा हुआ, एकदम घर का खाना हमें मिल चुका है और हमारे बजट में भी आ चुका है। तो अगला दिन ये हो चुका है और अब सुबह के करीब बज रहे होंगे आठ, साढ़े आठ का टाइम हो रहा है और हम दर्शन करने के लिए चलती हैं श्री राधा वल्लभ जी के, बाकी बिहारी जी के जहाँ जहाँ भी दर्शन करने होते हैं हम वहाँ चलती हैं। लेकिन हाँ, दर्शन करने से पहले हमारे लिए दर्शन बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। आज रात हमारे बाबा जी के दर्शन निकल चुके हैं, मतलब बोलते हैं ना रात में बाबा जी आते हैं, श्री प्रेमानंद महाराज जी, बाबा जी की मैं बात कर रही हूँ। तो उन्हीं के दर्शन करने के लिए स्पेशली हम श्री वृंदावन धाम जी में जाते हैं। रात में दर्शन इस वजह से निकल गए थे क्योंकि हमें लगा था हम जहाँ पे हैं यहाँ पे बाबा जी चार बजे तक आएँगे, सो हम साढ़े तीन बजे अपने रूम से निकले थे। हमें पता लगा बाबा जी जा चुके हैं, तो फिर हमने दिन के दर्शन किए थे, नौ दस बजे के जो दर्शन होते हैं, और फिर रात में किए। आज है दशहरे का दिन, तो हमने दशहरे के दिन आ, मतलब वृंदावन धाम जी में बिताया था। तो यहाँ पर हमने कोई पूजन वगैरह नहीं किया था। अगर हम दशहरे पे घर होते तो पूजन वगैरह करते। अब यमुना जी के किनारे आ चुके हैं, तो एक दिया मैं यहाँ पर यमुना जी को जो है आ, क्या बोलते हैं, सलाया जाता है हमारे यहाँ, तो ऐसा बोलता है, परिवर्तित मैं कर रही हूँ। अब चूँकि त्यौहार का दिन ही है, त्यौहार के दिन कुछ रस्में होती है जो कि निभानी होती है, जिसमें हमारे यूपी में पता नहीं और कहीं होता है नहीं होता है, बल्कि हमारे अपने यहाँ की मैं बात करूँगी तो हमारे मुजफ्फरनगर ज़िले में तो होता है। जो बहन होती है भाई के कानों पर धान रखते हैं, जिसको हम नौरते बोलते हैं, तो बस वही यमुना जी के किनारे हो रहा है। हमने भाई दूज भी यहाँ पे ही मनाई थी, बच्चों के बर्थडे भी यमुना जी के किनारे ही मनाए थे, और ये दशहरा भी हमने यहाँ पे मना लिया है।
तो हमने यहाँ पर की है नौका विहार नौका विहार अभी की नहीं है। मतलब नहाना सोच रहे हैं कि चले यहाँ पे नहा लेते हैं। मैं यहाँ पर इतनी बार आ चुकी हूँ, एक या दो बार ही अभी तक मैं नहाई होगी, मेरा मौका ही नहीं ऐसा पड़ता है। कभी कपड़ों की टेंशन होती है, कभी नहाने के लिए सही मौका नहीं होता है। जेंट्स क्या करते हैं, वो तो कहीं भी नहा लेते हैं, कपड़े उतारे और नहाना शुरू कर दिया, लेकिन हमें बहुत कुछ सोचना होता है। तब हमने क्या किया, हम नाव में बैठ चुके थे और नाव में बैठने के बाद हम आ, मतलब यमुना जी में दूसरी पार आ चुके थे। दूसरा हम नाव वाले से बोल रहे थे तो नाव वाले बहुत बहुत महँगे होते हैं, एक एक जने के सौ सौ रुपये मांगते हैं, बहुत भारी पड़ जाता है। हम छः सात जने थे साथ में तो छः सौ सात सौ रुपये सीधे हो जाएँगे तो हम तो मना से ही कर रहे थे। फिर एक नाव बोला बोला कि मैं तुम्हें उस पार छोड़ के आऊँगा तो मतलब बीस बीस तीस तीस रुपये में उसने हमें यहाँ पर ला के छोड़ दिया। तो थोड़ा सा एंजॉय कर रहे हैं बस यही। तो मतलब कपड़े वगैरह कुछ ऐसे पहने हुए थे और ये शाम का टाइम हो भी चुका था और अभी हमें मंदिर में दर्शन भी करने हैं। मन तो कर रहा था नहाने का, लेकिन हमारे कपड़े ना जल्दी से सूखने वाले नहीं थे। अर्नव और अर्नव के पापा तो नहाने लग गए थे और हमारा बार बार मन कर रहा था कि नहा लो नहा लो। साथ में मम्मी को देख के मम्मी ने भी नहाने की अपनी तैयारी कर दी है। बुज़ुर्ग है, मम्मी भी कर ही लेती है, अपनी धोती उतार देती है और अपने ब्लाउज पेटीकोट में नहा लेती है। लेकिन हम तो इन्हीं को देख देख के थोड़ा सा तड़प रहे थे एक तरीके से। यहाँ पे पैरासूट उड़ रहे हैं जिनको जो कैमरे हैं ना, जो आ, क्या बोलते हैं उनको, ड्रोन, मतलब ये उड़ रहे थे। तो चलिए यमुना जी पे से आने के बाद हम आ चुके हैं मंदिरों के दर्शन करने के लिए। तो ना तो मैंने कोई वीडियो कैप्चर की है बांके बिहारी की, ना ही की है मैंने वल्लभ जी महाराज की। यहाँ है श्री स्नेह बिहारी जी, तो हमने यहाँ पर आके दर्शन किए और दर्शन करने के बाद अब हम जा रहे हैं श्री रमन जी के दर्शन करने, श्री राधा रमन जी के दर्शन करने के लिए। और यहाँ से वो काफ़ी दूर पड़ जाएगा। तो अब हम सारे दर्शन करके आ चुके हैं और वापस से जा रहे हैं अपने रूम में। ये है श्री श्री मदन मोहन जी का मंदिर, जो कि वृंदावन धाम जी में सबसे ऊँचा मंदिर है। आप वृंदावन धाम जी का अगर मैप देखते हो तो सबसे ऊंचाई पे यही मंदिर दिखाई देता है। तो मैं, मेरे हस्बैंड और सासू माँ तो गए नहीं थे, <laughs> अभी काफ़ी सीढ़ियाँ हैं इसमें और हम यहाँ पे काफ़ी बार ना जा भी चुके हैं, तो बस हमने बच्चों से ही बोल दिया था। तो राधे राधे दोस्तों।